तो दोस्तों, जैसे कि कल के एक वीडियो में हमने आपको बताया था कि भारत की PLI scheme और Make in India मिशन के तहत कई बड़ी विदेशी इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरर कंपनियों ने भारत में मैन्युफैक्चरिंग के लिए इंटरेस्ट दिखाया है। और अब वहीं Make in India से जुड़ा हुआ एक बहुत बड़ा अपडेट वाकई सामने निकल के आ रहा है, जहां पर ताइवान की बहुत बड़ी पर्सनल कंप्यूटर और laptop manufacturer company Acer ने भारत के Uttar Pradesh Noida based company Dixon Technologies, जो कि भारत की सबसे बड़ी इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरर कंपनी मानी जाती है, उसमें इन्वेस्टमेंट करने की जानकारी शेयर की है, जिसके लिए दोनों कंपनियों के बीच में एक समझौते पर साइन किया गया है। और यहाँ पर Acer make in India mission के तहत पीसी यानी कि पर्सनल कंप्यूटर को मैन्युफैक्चर करने का काम करेगी। जहां पर रिसेंटली आई बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट के मुताबिक माने तो यहां पर घरेलू निर्माण को ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए इस एग्रीमेंट को साइन किया गया है और इससे ज़्यादातर निर्यात किया जाएगा। इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ आप लोगों को बताएं तो Dixon Technologies के द्वारा उत्तर प्रदेश के नोएडा में लगने वाली ये तेरहवीं फैक्ट्री होने वाली है, जहाँ पर एक वर्ष में पाँच लाख लैपटॉप और पच्चीस लाख टैबलेट्स का उत्पादन किया जाएगा। वहीं इकोनॉमिक्स टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक माने तो Dixon Technologies next four year में 25 करोड़ रुपए का निवेश करने वाली है और इसी वित्तीय वर्ष में लगभग 10 करोड़ रुपए तक का निवेश कंपनी यहां पर कर देगी, जिससे हर दूसरे वर्ष लगभग 2000 से भी ज़्यादा लोगों को यहां पर रोजगार भी दिया जाएगा। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जुलाई के महीने में union ministry of electronics and information technology के द्वारा 10 लोकल यानी कि भारतीय कंपनियों को बढ़ावा दिया गया था इन इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग के लिए, जिसमें शामिल हैं Dixon Technologies, Lava, Info Power, Bhagwati, Neolog Optimus, Netweb, Smile Electronics, VVDN and Panache Digital Life. ये सभी कंपनियां हैं जिनको डेल, आईसीटी, फॉक्सकॉन, विस्ट्रॉन जैसी कई कंपनियों के साथ कोलैब करने का भारत सरकार ने मौका दिया है और PLI scheme के तहत चार सालों में 7,350 करोड़ रुपए अप्रूव किए गए हैं इन इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग के लिए, जिसका कार्यकाल लगभग अप्रैल 2021 से लेकर के मार्च 2025 तक रहने वाला है। सो ओवरऑल इस रिपोर्ट के मुताबिक माने तो भारत के अंदर वाकई Make in India के तहत सफलता देखी जा रही है। इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग के लिए कई बड़ी कंपनियों ने अपने निवेश की जानकारी शेयर की है। वैसे आप लोगों की इसके बारे में क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। भारत के ऐसे ही अपडेट पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe कर सकते हैं। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।